नमस्कार दर्शकों, Dharmik Chamatkar में आप सभी का स्वागत है। मरे हुए व्यक्ति के लिए रोने से कौन सा पाप लगता है? हिंदू धर्म में मृत्यु के बाद कर्म और मृत व्यक्ति के लिए शोक या रोने के विषय में गहराई से समझने के लिए हमें धार्मिक ग्रंथों, शास्त्रों और पुराणों में दिए गए विचारों और मान्यताओं को जानना होगा। यहाँ पर विस्तार से चर्चा की गई है कि क्यों और किस प्रकार से मृत व्यक्ति के लिए अत्यधिक शोक या रोने को अनुचित माना जाता है। हिंदू धर्म में आत्मा को अमर माना जाता है। भगवत गीता में भी श्री कृष्ण कहते हैं कि आत्मा ना कभी जन्म लेती है ना मरती है। ये अमर, अविनाशी और शाश्वत है। शरीर का अंत होने पर भी आत्मा का नाश नहीं होता, इसलिए मृत्यु केवल शरीर की होती है, आत्मा की नहीं। जब हम अत्यधिक शोक करते हैं या रोते हैं तो ये इस सत्य को नकारने के समान है जो आत्मा की अमरता की अवधारणा के विपरीत है। अत्यधिक रोने या शोक करने से ये माना जाता है कि मृत व्यक्ति की आत्मा भावनात्मक रूप से संसार में बंधी रहती है। ये आत्मा को मोक्ष प्राप्त करने में कठिनाई पैदा करता है। हिंदू धर्म में ये भी समझाया गया है कि आत्मा का अंतिम लक्ष्य मोक्ष प्राप्त करना होता है, जहां उसे पुनर्जन्म के चक्र से मुक्ति मिलती है। यदि परिवारजन अत्यधिक शोक करते हैं तो आत्मा संसार से जुड़ी रह सकती है और उसकी यात्रा में बाधा उत्पन्न हो सकती है। इस स्थिति को प्रेत योनि की संभावना के रूप में देखा जाता है, जिसमें आत्मा बीच में फंसी रह जाती है और उसे शांति नहीं मिल पाती। शास्त्रों के अनुसार मृत्यु के बाद आत्मा को यमलोक या अगले जन्म की ओर बढ़ने की प्रक्रिया से गुजरना होता है। यदि परिवारजन मृत व्यक्ति के लिए अत्यधिक रोते या शोक करते हैं तो आत्मा को इस प्रक्रिया में अवरोध हो सकता है। गर्भोपनिषद और अन्य धर्म धर्म ग्रंथों में भी इस बात का उल्लेख है कि अत्यधिक शोक आत्मा के मार्ग को बाधित कर सकता है। जब आत्मा यमलोक की ओर बढ़ती है तो उससे संसार की मोह माया से मुक्त होने के लिए शांत और सकारात्मक वातावरण की आवश्यकता होती है। लेकिन परिवारजन के द्वारा शोक और रोने से ये प्रक्रिया कठिन हो जाती है। हिंदू धर्म में श्राद्ध और पिंडदान का विशेष महत्व है। ये कर्म मृत आत्मा को तृप्ति और शांति प्रदान करने के लिए किए जाते हैं। ये माना जाता है कि इन कर्मों के द्वारा मृत आत्मा को श्लोक में जहाँ वह है भोजन और अन्य आवश्यकताओं की प्राप्ति होती है। अतः अत्यधिक रोने के बजाय इन कर्मों को श्रद्धापूर्वक करना आत्मा की मुक्ति के लिए महत्वपूर्ण माना गया है। गरुड़ पुराण में ये भी उल्लेख है कि जब कोई व्यक्ति अपने मृत प्रियजन के लिए रोता है तो ये आत्मा को दुखी करता है और उसे तृप्ति प्राप्त करने में भी अवरोध उत्पन्न करता है। इसी कारण पिंडदान, तर्पण और श्राद्ध जैसे कर्मों को विशेष महत्व दिया गया है ताकि आत्मा को शांति प्राप्त हो सके और वह अगले लोक में सुखपूर्वक जा सके।
गरुड़ पुराण और विष्णु पुराण जैसे धर्म ग्रंथों में ये बताया गया है कि मृत व्यक्ति के लिए अत्यधिक रोने से आत्मा को संसार में बंधे रहने की पीड़ा होती है। ये कहा गया है कि यदि परिवारजन शांति और सकारात्मक सोच के साथ मृत व्यक्ति के लिए प्रार्थना करें और श्राद्ध कर्म करें तो आत्मा को शांति मिलती है। गरुड़ पुराण के अनुसार अत्यधिक शोक मृत आत्मा को तड़पाता है और उसे संसार में वापस वापस खींच सकता है। इसलिए आवश्यक है कि मृत आत्मा की आत्मा को मोक्ष की ओर जाने दिया जाए, बजाय इसके कि हम उसे अपने शोक और भावनाओं के द्वारा बांध कर रखें। हमें ये भी समझना जरूरी है कि अत्यधिक रोने से शोक मनाने वाले व्यक्ति का मानसिक संतुलन भी बिगड़ सकता है। शास्त्रों में संतुलित शोक और सांत्वना की शिक्षा दी गई है। यह आत्मा की शांति और परिवारजन के मानसिक स्वास्थ्य दोनों के लिए आवश्यक है। शोक आवश्यक है, लेकिन इसका संतुलित होना भी जरूरी है ताकि आत्मा को सम्मानजनक विदाई दी जा सके और परिवारजन अपने जीवन में सकारात्मक रूप से आगे बढ़ सके। मरे हुए व्यक्ति के लिए अत्यधिक रोना या शोक करना आत्मा की मुक्ति में बाधा उत्पन्न कर सकता है। आत्मा को संसार से मुक्त होकर मोक्ष प्राप्त करने के लिए शांतिपूर्ण और सकारात्मक वातावरण की आवश्यकता होती है। श्राद्ध और पिंड पिंडदान जैसे कर्मों द्वारा आत्मा की शांति, आत्मा को शांति प्रदान की जा सकती है। अत्यधिक शोक आत्मा को पीड़ा दे सकता है, उसकी अगले लोक की यात्रा को भी कठिन बना सकता है। इन मान्यताओं के आधार पर हिंदू धर्म में अत्यधिक रोने के वजह मृत व्यक्ति के लिए शांति, प्रार्थना और कर्मकांड करने पर जोर दिया जाता है ताकि उनकी आत्मा को मोक्ष प्राप्त हो सके। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल Dharmik Chamatkar को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।